Hello friend, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे एक नए टॉपिक के बारे में। फ्रेंड्स, ये है पॉइनसेटिया जो मैंने कटिंग लगाई थी। पहले भी मैंने आपको इसका वीडियो शेयर किया था कटिंग लगाते समय। फ्रेंड देखिए मेरा कितना अच्छा और हेल्दी ये कटिंग मेरी अच्छी चल गई है। इसमें नई लीफ भी आ गई हैं। और फ्रेंड ये ये मैंने थोड़े बाद में लगाई है, पर वो दो कटिंग तीन मैंने लगाई थी तो एक सूख गई है और दो कटिंग मेरी ठीक लग रही है। उसमें से एक कटिंग कुछ ज़्यादा ही हेल्दी है और दूसरे में लीफ तो नहीं आ गई हैं, पर कुछ लीफ उसमें मुरझा भी रही हैं फ्रेंड्स। और ये जो थर्ड नंबर की जो है उसको मैंने बाद में लगाया था। फ्रेंड्स, इससे मैंने कटिंग ली थी। देखिए ये मेरा पॉइनसेटिया का पेड़ है, मदर प्लांट, जो इससे मैंने कटिंग लगाई थी। फ्रेंड देखिए जहाँ से मैंने कटिंग की थी वहाँ से नई नई ब्रांचेस काफ़ी अच्छी बड़ी हो गई हैं। और जो थिक ब्रांच थी उसमें से एक में से तीन तीन ब्रांचेस निकल के सामने आई हैं। और कितनी अच्छी ग्रोथ इनकी हुई है फ्रेंड्स, काफ़ी लंबाई इनकी हो गई है। जहाँ से मैंने इसको कटिंग को लिया था वहाँ से आप देखिए ये तीन तीन ब्रांचेस उसमें से नई आ गई हैं और काफ़ी लंबाई भी उनकी हो गई है। तो इस तरह से आप मदर प्लांट से कटिंग ले सकते हैं और उसको और ज़्यादा उसी बना सकते हैं। और ये अक्टूबर के लास्ट से इसकी लीफ पिंक होना शुरू हो जाती है ऊपर की टिप, इसमें फूल नहीं आते हैं, ये इसकी लीफ ही कलरफुल रहती हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इसमें भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। जहाँ जहाँ से मैंने कटिंग ली थी फ्रेंड्स वहाँ से मेरी सारी अच्छी नई ग्रोथ आ गई है। अब मैं आपको इसको रिपोर्ट करके दिखाऊंगी। आप देखिए इसकी रूट्स कितनी अच्छी इसमें हुई हैं। अभी मैंने देखी नहीं, पर इसके लीफ देख के मुझे पता चल रहा है कि इसमें अच्छी रूट्स आई होंगी। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छी रूट्स इसमें आ गई हैं। ये मैंने जब ख़रीदा था मदर प्लांट तो टू हंड्रेड एंड फिफ्टी में लिया था और ये मेरा नया पौधा हो गया है। और मैंने पहली बार ये ट्राई किया है इसको कटिंग से। ये मैं सिनेमन पाउडर इसमें डाल रही हूँ जिससे कि इसमें फंगस ना लगे। अभी मेरे पास कोई फंगिसाइड नहीं है तो मैं इसको डाल रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं और या फिर एलोवेरा को थोड़ा पानी में डिप करके उस, उसको भी डाल सकते हैं, जो ऊपर से पानी डालते हैं, स्प्रे करते हैं। और इसको थोड़ा सैंडी सॉइल पसंद है फ्रेंड्स। अभी मैं इसको थोड़े छोटे पॉट में ट्रांसप्लांट कर रही हूँ और ये पौधा थोड़ा और बड़ा होगा तब मैं और अलग नए पॉट में इसको चेंज कर दूँगी। इसकी रूट्स में मैं थोड़ा सा एलोवेरा लगा रही हूँ। इसको थोड़ा आराम से करना पड़ता है क्योंकि नई जो सॉफ्ट रूट्स रहती हैं वो जल्दी टूट जाती हैं, इसलिए मैंने थोड़ा हल्के हाथ से ही लगाया है। और इसकी जो स्टेम होती है वो भी नीचे मतलब अंदर से थोड़ा उसमें होल रहता है, बहुत मजबूत नहीं रहती है, तो आपको हल्के हाथ से ही इसको करना है।
अब मैंने इसमें बर्मी कंपोस्ट डाला है और सैंड डाली है और मिट्टी डाली है गार्डन सॉइल। और अब मैं इसको इस तरह से इसमें लगा दूँगी और मिट्टी से इसको चारों तरफ़ से इस तरह से डाल के इसको कर दूँगी रिपोर्ट। फ्रेंड्स, आप इसको पानी से स्प्रे करते रहो तो ये काफ़ी अच्छा जल्दी मतलब इसकी लीफ ग्रोथ करती हैं। और अगर कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र हो जो आप और पौधों में देते हो, जैसे कि अनियन पील्स या बनाना पील्स या फिर कुछ दिन में दो, ये क्योंकि मेरा छोटा गमला है तो मैं इसमें एक चम्मच महीने में एक बार वर्मी कंपोस्ट डाल सकती हूँ। ऐसे कर सकते हो आप रिपोर्ट करने के कुछ दिन बाद। फ्रेंड्स, इसमें देखते हैं इसमें कैसी है, मुझे लग नहीं रहा कि इसमें ज़्यादा अच्छी रूट्स आई होंगी, पर अभी ये लग जाएगी, कुछ दिन और लगा रहने दूँगी। इसमें फ्रेंड्स अभी रूट्स नहीं बन पाई हैं तो मैं इसको दोबारा लगा दूँगी, क्योंकि अभी ये ख़राब नहीं हुआ है, ऊपर से इसमें नई एक छोटी सी लीफ आ रही है तो अभी मैं इसको वापस उसी में लगा दूँगी जिससे ये इसकी कटिंग ये चल जाएगी। इसमें अभी इसमें रूट्स नहीं आई हैं, पर ये कटिंग ख़राब नहीं है, नई छोटी सी ये लीफ निकल रही है। इसमें मैं एलोवेरा लगा दूँगी जिससे ये फंजीसाइड का काम करेगा और अच्छे से इसमें रूट्स आएँगी। मैंने जब भी कटिंग लगाई है फ्रेंड्स, और अगर एलोवेरा में मैंने डिप करके लगाई है तो उसके रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे आए हैं। ये कटिंग मेरी थोड़ी दूर रखी थी जहाँ मैं इस पर रोज़ स्प्रे नहीं कर पा रही थी, इस वजह से भी ये थोड़ा सूख गया है। और जो हेल्दी कटिंग है वो मेरी थोड़ी पास में थी तो मैं स्प्रे कर देती थी, मेरे यहाँ थोड़ी जगह की प्रॉब्लम है तो इस पर स्प्रे मैंने थोड़ा कम किया है, उस वजह से भी इसका इस तरह से ये थोड़ा देर में ग्रोथ कर रही है। बाकी ये बहुत आसानी से इसकी लग जाती है कटिंग, आप ट्राई करोगे तो नया पौधा खुद से बना लोगे। इस तरह से आप पानी इसमें मैं ऊपर से डाल दूँगी, क्योंकि हमने कटिंग लगाई है और इसमें वर्मी कंपोस्ट डाला है और गार्डन सॉइल, तो ये गर्म रहती है मतलब खाद, तो हमें पूरा पानी डालना है जिससे नीचे से पानी निकल आए, वरना ये ख़राब हो सकती है अपनी कटिंग। तो इस तरह से फ्रेंड्स इसको स्प्रे करें और अभी मैं इसको दो से तीन दिन तक छाया में रखूँगी। अभी तो खैर मेरे यहाँ छाया है, लेकिन अगर आपके यहाँ धूप हो तो आप जब भी कटिंग को रिपोर्ट करें तो दो से तीन दिन तक छाया में रखें। उसके बाद आप इसको हल्की धूप में या कहीं पेड़ के नीचे रख सकते हैं। और जब ये थोड़ा बड़ा हो जाए तो इसको बड़े पॉट में रिपोर्ट कर दें। फ्रेंड्स, तो ये एक मेरा बहुत ही हेल्दी और अच्छा पौधा मेरा तैयार हो गया है और मुझे बड़ी खुशी हो रही है जब अपन कोई कटिंग लगाते हैं और वो सक्सेस हो जाती है तो काफ़ी अच्छा फील होता है और ये बहुत कॉस्टली रहता है और एक मेरा नया पौधा हो गया है। फ्रेंड्स, इस तरह से अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगी हो तो लाइक share एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। बाय।